हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Highway classes पर। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि यूपी टेट जो एग्जाम पास करने के बाद में हम लोगों को फिर टीचर में कैसे अप्लाई करना है और क्या सिलेबस हमको पढ़ना है सुपर टेट के लिए। और जब सुपर टेट का एग्जाम दे लेंगे उसके बाद में जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें कितने कितने प्रतिशत अंक आपको सभी में जोड़ने होंगे, हाई स्कूल के कितने लेने हैं, इंटर के कितने लेने हैं, और आपने स्नातक किया वहाँ से कितने लेने हैं, और जो आपने यूपी टेट किया है वहाँ से कितने लेने हैं। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले तो आप देखिए, आपको एक टेट एग्जाम पास करना पड़ेगा टीचर बनने के लिए। टीचर, सरकारी टीचर बनने के लिए आपको दो तरीके से बन जाते हैं, एक तो छः तक, पाँच तक और फिर छः से आठ तक, ठीक है, और फिर उसके ऊपर तो अलग प्रोसेस है। तो हम लोग यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो अपनी जो है प्राइमरी और जूनियर को लेकर बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो एक टेट एग्जाम पास करना पड़ेगा, और टेट एग्जाम पास करने के लिए आपको पीछे का टेट का पीछा, जो भी टेट वाले हमारे स्टूडेंट हैं उन्होंने पीछे का प्रोसेस पता है कि भाई टेट हमने कैसे पास किया है, क्या डिग्री की है आपने, डीएलएड बीटीसी किया है या बीएड किया है, फिर हमने टेट पास किया है, ठीक है। और डीएलएड बीटीसी के लिए हमने सबसे पहले इंटर किया है या फिर स्नातक किया है या डायरेक्ट इंटर से किया, वो सारी चीज़ें आप सभी लोगों को पता है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जिन स्टूडेंट ने यूपी टेट का एग्जाम पास कर लिया है अब उनके लिए क्या करें, ठीक है। तो अब उनको इंतजार करना है वैकेंसी का। जब आपकी यूपी गवर्नमेंट आपकी सुपर टेट की जो जगह निकालेगी, जितने भी जैसे सत्तावन हज़ार वैकेंसी आपने सुना होगा, सत्तर हज़ार वैकेंसी, इक्यावन हज़ार वैकेंसी और सत्तानवे हज़ार वैकेंसी, ये सारी वैकेंसी चलती हैं। तो अगर ये वैकेंसी आती हैं तो आप उसमें अप्लाई कर पाओगे सुपर टेट के लिए, और तभी अप्लाई कर पाओगे जब आपका टेट पास होगा, ठीक है। तो टेट वाले जितने भी लेक्चर्स हैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पूरा टेट का पूरा पूरा सिलेबस टेट का हमने कंप्लीट किया है, वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और आपकी जो सुपर टेट का सिलेबस है वो भी चल रहा है, तो एक डब, एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना, आपके जो मतलब की चीज़ है उसको जरूर पढ़ना, ठीक है। तो देखो, यूपी टेट एग्जाम आप पास हैं, इसकी तो कोई टेंशन नहीं। अब हम बात रही सुपर टेट एग्जाम पास करने के लिए, तो सबसे पहले तो आपको टाइम जो है वो ढाई घंटा मिल जाता है, ठीक है। और इसमें हमको पढ़ना क्या क्या है ये सिलेबस हमने लिख लिया है सुपर टेट का, कि हमको क्या क्या पढ़ना है सुपर टेट में, ठीक है। तो देखो, आपको हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत लैंग्वेज में से पढ़ना है, चालीस नंबर यहाँ से फंसेंगे आपको। तो सबसे बड़ा पोर्शन यही है आपकी जो लैंग्वेज है, ठीक है, आपकी जो लोकेलिटी है। तो यहाँ पर आप चालीस नंबर यहाँ से गेन कर सकते हैं, और इस चीज़ को आपको अच्छे से तैयार करना चाहिए। मानो टीचर बनने के लिए आपको ये जो लैंग्वेज है इनमें से एक अच्छे को तैयार करना है, जो आपकी सबसे अच्छी हो उसको तैयार करना है। फिर आपकी विज्ञान है, और विज्ञान वही जो आपने हाई स्कूल इंटर पढ़ी होगी, ग्रेजुएशन में भी पढ़ी होगी, और फिर इसमें डीएलएड बीटीसी और बीएड वगैरह किया होगा तो उसमें भी आपको लिखने को आया होगा। तो विज्ञान तो इतना आता है कि आपको दस नंबर का आ रहा है, तो यहाँ से सात आठ नंबर आप गेन करो, ठीक है। ये मतलब बनता है विज्ञान का। और विज्ञान का कोई आपसे डेरिवेशन सॉल्व नहीं करा जाएंगे, विज्ञान के फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आप जो है बहुविकल्पी टाइप में आप फटाफट जो है उनको आंसर करो, ठीक है। और गणित में, मैथ में आपको बीस है। देखो, एक हमारा सब्जेक्ट मैथ और रीजनिंग है, मैथ और रीजनिंग ही पढ़ा रहे हैं आपको तीन चार साल से, तो आप ध्यान रखना है गणित में आपको 20 नंबर हैं, 20 के 20 लाने हैं। जिनको 20 के 20 नहीं लाने हैं तो 15 से 20 के बीच में रहना है, 15 से 20 में नीचे नहीं जाना है। और जो जा रहे हैं वो हमारे चैनल पर ज़रूर उनको भेजो जिनकी मैथ कमज़ोर है, Highway classes पर भेजो। टी टी के लिए, सुपर टेट के लिए जो मैथ हमसे पढ़े और फिर बताए हमारे कितने नंबर आए हैं, ठीक है। तो ये गणित के लिए आपके 20 अंक हैं, यहाँ से आप ध्यान रखो, मेन पोर्शन है मैथ, और मैथ ही ऐसा पोर्शन है जिसमें हम लोग दावा कर सकते हैं कि हाँ हम इतने लाएंगे, ठीक है। एक सिलेबस आपको दिया जाएगा, उस सिलेबस के तहत आपको उस चीज़ को कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है। पर्यावरण और सामाजिक विज्ञान 10 नंबर का आएगा। आपने सब इतना सब किया है, टेट पीछे बी एड डी टी सी ये सब बी एड किया है तो उसमें आपने ये चीज़ तो पढ़ी होगी, और शिक्षण पद्धति भी वहीं से पढ़ी होगी, ये आपको 10 नंबर की आएगी। बाल मनोविज्ञान आपकी ये 10 नंबर का है। सामान्य विज्ञान और करंट अफेयर है, ठीक है, मतलब जो समसामयिकी मुद्दे हैं, सबसे बड़ा सेकेंड सबसे बड़ा जो सिलेबस है वो करंट अफेयर का है, 30 नंबर का यहाँ से पूछा जाएगा। आपको पिछले एक साल का करंट अफेयर बहुत अच्छे से तैयार करना है, साथ साथ में जो बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, जो चर्चित मुद्दे मुद्दे हैं, आपको उनको जरूर कवर करना है, ठीक है। 30 नंबर का यहाँ से पूछा जाएगा। तार्किक ज्ञान, तो यहाँ छोटा सा जैसे जैसे बच्चों को डील करना या मतलब ऐसे तार्किक ज्ञान आपसे पूछा जाएगा, समझ रहे हैं किस चीज़ का आपको परीक्षण करना है तार्किक ज्ञान का। और ये रीजनिंग अलग है, देखो तार्किक ज्ञान ये रीजनिंग अलग 10 नंबर की पूछी जा रही है। तो सबसे मेन मुद्दा बात यह है कि आपको हिंदी जो है मतलब 40, गणित 20 और रीजनिंग 10 और तार्किक ज्ञान 5, और ये इनमें से मिलाकर जो जिसका सही है वो सही करो, और जिनका नहीं सही है उस पर उस सब्जेक्ट पर मेहनत करो। सभी सब्जेक्ट को महत्वपूर्ण देना, ऐसा नहीं है कि 5 नंबर का चलो छोड़ दो और ये सूचना प्रौद्योगिकी 5 नंबर छोड़ दो। सूचना आज के युग में कंप्यूटर कितना आगे बढ़ रहा है, कंप्यूटर में क्या क्या चीज़ें विकसित हो चुकी हैं, आज के दौर में क्या क्या लोग करने लगे हैं, है ना, कितना विकास हुआ है, क्या क्या साइंस में जो है डेवलपमेंट हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। करंट अफेयर के तहत भी आ जाता है सारी चीज़ें, जो नई चीज़ें हुई हैं तो आपको वहाँ से भी पूछा जाएगा। रीजनिंग के लिए आप जरूर ध्यान रखें, और रीजनिंग के लिए आप हाईवे, आपको यूट्यूब पे सर्च करना है रीजनिंग बाय Highway classes, ठीक है, रीजनिंग बाय Highway classes, ठीक है, वहाँ से आपको अपनी रीजनिंग अच्छी करनी है, ठीक है। किसी भी एग्जाम्स के लिए आप रीजनिंग तो अच्छी करेंगे। और टोटल यहाँ से 150 अंक आएगा। अब मान लेते हैं कोई बंदा है, उसने सुपर टेट पास कर लिया है, अपना जो भी कट ऑफ था उस कट ऑफ के अंतर्गत आ चुका है और सुपर टेट पास हो गया। तो सुपर टेट पास हो गया, क्या उसकी जो है जॉब लगेगी? तो आइए इस चीज़ पर भी हम लोग देख लेते हैं, अमल कर लेते हैं। देखो आप सुपर टेट पास हो गए हो, इसका मतलब ये नहीं कि आप फाइनली सेलेक्ट हो गए हो, ठीक है, क्योंकि आपको 2-3 प्रक्रिया और यहाँ पर अपनानी पड़ेंगी। तो सबसे पहले आपको कट ऑफ बेस्ड किस पर, जो आपकी कट ऑफ बनेगी वो किस पर बेस्ड होगी, ठीक है। तो आप देखिए आपने सबसे पहले हाई स्कूल में जितना भी परसेंटेज गेन किया हो उसका 10% लिया जाएगा। जैसे मान लेते हैं किसी ने 80% लिए हैं तो 80% का 10% निकालोगे तो 8 नंबर यहाँ से निकल के चला आएगा, ठीक है। तो इंटरमीडिएट में आपने जैसे 70% लिया है तो 10% हम उसका ले लेंगे तो 7 यहाँ से नंबर गेन हो जाएगा। जितना भी आपने लिया है उसका हम लोग दस परसेंट यहाँ पर निकाल लेंगे। और सेम यही चीज़ स्नातक में आपने कितने परसेंट, उसका भी आपको दस परसेंट लिया जाएगा, ठीक है। और जो आपने टेट एग्जाम पास किया है उसके बाद ही तो सुपर टेट किया है, तो जितना आप टेट में खींच सकते थे, इसीलिए कह रहे हैं कि खूब ज़बरदस्त शुरू से ही मेहनत करो, तभी जाकर ये दस दस परसेंट थोड़ा थोड़ा नंबर बढ़ता है। तो ये लास्ट में जाके जिसका, अब मान लो जिसके नब्बे परसेंट हाई स्कूल में है, जिसके अस्सी परसेंट या पचासी या नब्बे परसेंट इंटर में भी हैं, स्नातक में भी साठ सत्तर परसेंट है और टेट में भी उसने अच्छा खासा नंबर स्कोर किया है, तो उसको सुपर टेट में अगर एक बार गड़बड़ा भी जाएगा या सुपर टेट में भी, भाई ये सारी चीज़ें अगर उसने अच्छी क्वालिफाई की हैं तो सुपर टेट भी अच्छा क्वालिफाई करेगा। और सुपर टेट में आपको चाहिए साठ परसेंट, सुपर टेट का साठ परसेंट चाहिए आपको, ठीक है। तो यहाँ पर सुपर टेट काफ़ी महत्व है। बाकी इन लोगों का ये दस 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 चालीस परसेंट हो गया, तो चालीस परसेंट यहाँ से, साठ परसेंट यहाँ से, तो चालीस और साठ सौ परसेंट यहाँ पर आपको सिलेक्शन इस बेस पर किया जाएगा इनके नंबर के बावजूद। अब जब इनके नंबर जब आपके सब जोड़ लिए जाएंगे सभी बच्चों के, जित जो भी सुपर टेट एग्जाम पास किए हैं उनको सबको ये सब जोड़ लिया जाएगा, प्रक्रिया से गुना गुजरना पड़ेगा। जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी उसके बाद में एक फाइनल कट ऑफ बनेगी, तो आप उस फाइनल कट ऑफ में आते हैं तो आपको ज़रूर टीचर बनने का मौका ज़रूर मिलेगा, ठीक है। उम्मीद है कि ये लेक्चर बनाने का मेरा पर्पज़ यही था कि आपको एक बार जो बच्चे हमारे यूपी टेट पास कर किए हैं उनको, या जो यूपी टेट पास करने पे लगे हैं तो उनको सुपर टेट भी देना है, तो कैसी जो है एग्जाम प्रक्रिया से कैसे गुजरना पड़ता है वो चीज़ हमने आपको बताई, क्या-क्या चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं। एक बार आपकी आंखों के सामने सिलेबस आ गया है, हो सकता है कुछ चीज़ें आप सिलेबस देखकर आप देखें कि ये वाली चीज़ मेरी छूट रही है, तो उसको उस पर आप ज़्यादा मेहनत करें, ठीक है। तो आपको सभी को वरीयता देना है और आपको हमारे डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करना है। मैथ के लिए और रीजनिंग के लिए आप हमें ही चुनें, हमें ही क्यों चुने, आप रिजल्ट भी देख सकते हो हमारा अच्छा खासा, वहाँ पर हमने आपको मैथ पढ़ाई है और जितना एग्जाम्स के अकॉर्डिंग अब की बार हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे, तो आप हमारे बने रहिए हमारे Highway classes यूट्यूब चैनल पर और रीजनिंग को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बताइएगा कि ये जानकारी आपके हिसाब से कैसी रही। ओके, कमेंट्स सभी लोगों को करना है, अगर कोई सुझाव है तो आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। ओके, धन्यवाद।